इमर्जन्सी में इसको कैसे वापर सकते हैं ये देखते हैं सबसे पहले ये केस को हम खोल कर इसके अंदर की लाइट्स जो है इसे निकालेंगे इसके टेलिस्कोपिक मास्ट को निकालेंगे आपने नोटिस किया होगा कि जैसे ही बैक खोला तो ये एक आटोमेटिक लाइट स्टार्ट हो गई है ताकि अंदेरे में आपको अंदर के सभी पार्ट्स आसानी से दिख सके अब हम टेलिस्कोपिक मास्ट को निकाल रहे हैं जिस पर हम लाइट माउंट करने वाले है ये एक एक्चुल साइट डेमो है आप देख सकते हैं यहां पर पूरा अंधेरा है और हम देखने वाले है कि कैसे ये रिमोट एरिया लाइटिंग सिस्टेम जो 2x24 की रिमोट एरिया लाइटिंग सिस्टेम है इसे हम यूज कर सकते हैं अब हम टेलिस्कोपिक मास्ट पर लाइट फिट कर लेते हैं ये पूरी सिस्टेम लेस देन 3 मिनिट्स के अंदर आप कमिशन कर सकते हैं बैक को खड़ी करकर हम अब इसके जो टेलिस्कोपिक मास्ट और लाइट से इसे फिट कर लेते हैं यहां पर जो दो रिंग टाइप के डिस्क टाइप के जो स्टड दी है इसमें आपको फिट करना है क्लॉक्वाइज घुमा के इसे हम टाइट करेंगे लाइट लग चुके हैं और अब हम इसे इनके रिस्पेक्टिव कनेक्टर्स जो दिये हैं इसमें हम इंसर्ट करेंगे हमारे कनेक्टर्स लग चुके हैं और अब हम सिस्टेम को पावर करेंगे अब हम इसकी key switch को activate करेंगे आख देख सकते हैं इसमें जो battery level indicator है वो start हो चुका है और अब इसकी power switch को हम press करके हम lamps को activate करेंगे आब देख सकते हैं कितनी लंबी तक light जा रही है यह इसकी low mode है अब हम इसे medium mode में डालेंगे और अब high mode में अब इसे और लंबे तक पहुचा सकते है अगर हम इसकी mask टेलिस्कोपिक mask जो है इसको हम extend कर ले तो अब हम टेलिस्कोपिक mask को extend करेंगे और आप देख सकते हैं कितने लंबे तक ये light जा रही है इसकी पूरी 7 feet, 8 feet height तक हम इसे extend कर सकते हैं one by one करके ये एक actual field demo है जिसमें आप देख सकते है system remote area lighting system 2 by 24 की जो system है ये लगी है और ये fully extended lights है और आप देख सकते हैं कितने लंबे तक lights जा रही है आप देख सकते हैं इसका focus टर्न कर रहे हैं तो इसका focus अब देख सकते हैं बहुत ही लंबे area तक ये light कवर करती है अब हम आफ करेंगे system को देख सकते हैं आप जैसे पूरा अंदेरा है एक बार और इसे on करके low mode में medium mode and high mode झाल झाल